सुधीर चौधरी जी फिरोज गांधी को लेकर विश्लेषण करते हैं। वो कहते हैं कि गांधी नहीं गांधी है,
12 सितंबर 1912 को जब फिरोज गांधी का जन्म हुआ तब उनके जन्म प्रमाण पत्र में गांधी नहीं लिखा है बल्कि गैंडी ही लिखा है। उनका जो प्रमाण पत्र है वो भी हमने निकाला है।
कुछ कहते हैं कि फिरोज खान है। तो सुधीर तो सुधीर चौधरी सर, आपका विश्लेषण एक तरफ और एक मेरा विश्लेषण एक तरफ। फिरोज गांधी सरनेम का सच समझने की कोशिश करते हैं। Rahul Gandhi गांधी नहीं, राहुल खान है, एक मुस्लिम है। सच क्या है पड़ताल करते हैं। चलिए, बात कुछ ऐसी है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 9 फरवरी 2023 को गांधी परिवार के सदस्यों पर सीधा हमला बोला। मामला बहुत ज्यादा हाईलाइटेड रहा। मोदी जी पूछते हैं कि भाई साहब एक बात बताइए कि नेहरू उपनाम का इस्तेमाल क्यों नहीं करते आप लोग? क्या शर्म है भाई आपको? शर्म नेहरू के नाम के इस्तेमाल करने में क्यों आती है? राज्यसभा में राष्ट्रपति की अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा प्रधानमंत्री ने पूछा था। अब इसका पलटवार करते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि मोदी जी को ना भारतीय समाज की समझ नहीं है। Rahul Gandhi कहते हैं कि वो अपने पिता का सरनेम लगाते हैं। आपको जानना चाहिए कि Rahul Gandhi का सरनेम उनके दादा के नाम से आया है। फिरोज गांधी उनके दादा थे, स्वतंत्रता सेनानी, पत्रकार और सांसद थे, तो दादा का लगाएंगे ना अपने वो, इसलिए गांधी है, ऐसा Rahul Gandhi ने बोला। फिर बात वही, फिरोज गांधी थे ही कब? फिरोज तो खान थे, वो गांधी नहीं गांधी थे। फिरोज गांधी के सरनेम को लेकर अक्सर एक चर्चाएं चलती है। इस बारे में दो तरह की बातें चलती है। पहली वो कि फिरोज खान थे, इशारा यह होता है कि वो मुसलमान थे, जैसे मुसलमान होना कोई गुनाह हो गया, खैर ठीक है। एक पक्ष ये कहता है, सुधीर चौधरी जी कह रहे हैं कि उनका नाम फिरोज गांधी है, गांधी नहीं है। दोनों बात कौन सी सच है? फिर दोनों ही गपोड़ी है। लोग ये भी कहते हैं कि महात्मा गांधी ने उनको अपना सरनेम दे दिया तो इस तरह से वो फिरोज गांधी हो गए, जैसे कि फिरोज को गांधी लिखने में शर्म आती थी। दिक्कत की बात तो ये है कि इंटरनेट पर इस थ्योरी को आगे बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ रिसर्च करने की आवश्यकता महसूस नहीं करता। ऐसे में खान थे या गांधी थे, वो दोनों चलता रहा। लेखक और पत्रकार Ashok Kumar Pandey the incredible history के मुताबिक पारसियों में गांधी सरनेम तो है, गांधी सरनेम देखने को नहीं मिलता है। Sudhir Chaudhary ji. Feroze the forgotten Gandhi के मुताबिक फिरोज जहांगीर गांधी का जन्म 12 सितंबर 1912 को मुंबई स्थित तहमुल नजी नरीमन पारसी लाइंग इन हॉस्पिटल के मैटरनिटी वार्ड में हुआ था। उनके पिता का नाम जहांगीर फरीदून गांधी था। उनका ताल्लुक आज के गुजरात के भरूच से था। फिरोज गांधी की मां का नाम शादी से पहले रत्ती माई कमिश्रियात था, जो शादी के बाद रति माई गांधी हो गया। सवाल ये उठता है कि बार्टिल फॉक ने फिरोज गांधी का सरनेम गांधी क्यों लिखा? तो आपको बता देता हूं, वो इसलिए लिखा कि बर्टिल फॉक को अपनी किताब के लिए रिसर्च करते हुए फिरोज गांधी का जन्म प्रमाण पत्र यानी कि बर्थ सर्टिफिकेट मिल गया था, और इस बर्थ सर्टिफिकेट में फिरोज गांधी के पिता का नाम गांधी लिखा हुआ था, जिसकी spelling G A N D H Y है। इसे किसी भी तरीके से गांधी तो नहीं पढ़ा जा सकता। सुधीर चौधरी जी इसको गांधी पढ़ रहे हैं। भारत में तो स्पेलिंग की एक समस्या रही है, हो सकता है कि लिखने वाले ने आई की जगह वाई लिख दिया हो।
बर्टिल फॉग आगे लिखते हैं कि फिरोज गांधी जब स्कूल में थे ना तो उन्होंने स्काउट को ज्वाइन किया था। उनके स्काउट मास्टर थे केशव देव केडी मालवीय, जो आगे चल करके एक बहुत बड़े नेता होते हैं। नेहरू मंत्रिमंडल में मंत्री रहे। केडी मालवीय के पास खान और इस्पात मंत्रालय था। अब दिलचस्प ये है कि जब फिरोज गांधी स्वतंत्रता आंदोलन में कूदे तो केडी मालवीय के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के वो आगे अंग्रेजी शासन का मुकाबला कर रहे थे। इन्हीं केडी मालवीय के हवाले से बर्टिल फॉक लिखते हैं कि बचपन में भी फिरोज का नाम गांधी था, गांधी नहीं। इसके अलावा 1933 में जब फिरोज 21 वर्ष के थे, उस जमाने में लीडर नाम का अखबार इलाहाबाद से निकलता था। उस अखबार की एक कटिंग भी बाटिल फिरोज गांधी लिखा हुआ था। इस अखबार की कटिंग में फिरोज का पूरा नाम लिखा हुआ था। इस लड़ाई में उनके कई साथी थे और एक साथी का नाम तो सब लोग जानते हैं, लाल बहादुर शास्त्री। और फिरोज गांधी में काफी अच्छी खासी और गहरी दोस्ती थी। लाल बहादुर शास्त्री भी फिरोज गांधी को बचपन से जानते थे। इलाहाबाद में दोनों आजादी की लड़ाई में साथ साथ थे। एक किताब है इंदु से प्रधानमंत्री, उसमें भी स्पष्ट किया गया है। पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की बुआ कृष्ण हटी सिंह ने अपनी नौवें अध्याय में फिरोज गांधी के कुल नाम और इसमें आ रही अड़चनों पर भी रोशनी डाली है। उन्होंने लिखा कि फिरोज का कुल नाम गांधी ही था, इसे अपभ्रंश के तौर पर गांधी भी कहा जाता था। वह लिखती है कि गांधी जो है ना वो कुल नाम या फिर उपनाम है। इसका संबंध भी अन्य भारतीय उपनामों की तरह परिवारों के पेशे या व्यवसाय से होता है। जो लोग मोदी हैं, पंसारी हैं या गांधी का काम करते थे, वह गांधी कहलाते थे। फिरोज और इंदिरा गांधी के दो बेटे हुए, राजीव और संजय। राजीव और संजय पिता के गांधी कुल नाम होने की वजह से उन्होंने अपने नाम के साथ गांधी कुल नाम धारण कर लिया। ये बात उस पुस्तक में स्पष्ट तौर पर लिखी है। साफ है, जब आप फिरोज गांधी का इतिहास तलाशते हैं तो पता चलता है कि गांधी वाला नाम बकवास है। उसी तरह जैसे फिरोज के नाम के साथ खान जोड़ना भी बकवास है। ये सारी अफवाहें हैं, दुष्प्रचार हैं। उनके सभी सर्टिफिकेटों में, दस, दस्तावेजों में, अखबार में, सब जगह गांधी है। फिरोज गांधी की शादी इंदिरा नेहरू से हुई और फिर इंदिरा भी गांधी सरनेम का इस्तेमाल करने लगी और ये सिलसिला आगे चलता रहा। राजीव गांधी, सोनिया गांधी, संजय गांधी, प्रियंका गांधी, rahul gandhi, ये सिलसिला अभी तक चल रहा है। वरुण गांधी, गांधी कहते हैं कि वे अपने पिता का सरनेम लगाते हैं। राहुल ने तभी तो बोला कि देश के प्रधानमंत्री को भारतीय समाज की समझ नहीं। तो लोगों का भ्रम तोड़ने के लिए इस वीडियो को तीन बार शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार।